Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ gatte ki sabzi की recipe. ये राजस्थानी डिश है और इसे मैंने थोड़ा अपने तरीके से बनाया है। चलिए देखते हैं recipe. एक मिक्सिंग बाउल लेते हैं। उसमें मैंने एक कटोरी besan डाला है। अब मैंने इसमें डाला है एक तिहाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। देखिए अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका आटा लगाएंगे। आधा छोटा चम्मच जीरा। देखिए अब हम इसे थोड़ा सा इसमें ऑयल डाल लेंगे, क्योंकि ये चिपकता बहुत है, तो आप इसे थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसका आटा लगाइए और पानी बिल्कुल कम कम डालकर इसका आटा लगाइएगा। देखिए आप तेल का हाथ लगाइए इस पर और इसका आटा लगाते जाइए। देखिए इसका हमें एक हार्ड डो बनाना है। इसका हमें डो बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं करना है। देखिए मेरा आटा लग चुका है। अब इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। डो बिल्कुल रेडी है। देखिए अब अब हम इसमें से इसका छोटी सी लोई निकालेंगे और इसको हम रोल शेप में बना लेंगे। अगर ये चिपकता है तो आप हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और फिर इसे बनाइए। देखिए इस तरह से लंबा कीजिए इसे। अगर आपको ये थोड़े मोटे चाहिए तो आप इसको थोड़ा सा मोटा बना लीजिए। मुझे ये इसी साइज़ के बनाने थे तो मैंने इसलिए इसे पतला पतला रोल किया है। देखिए आप इसी तरह से सभी बना लीजिए। देखिए ये मैंने बना लिए हैं सारे। चलिए अब हम इसकी बॉइलिंग प्रोसेस की तरफ चलते हैं। देखिए मैंने गैस पर एक लीटर पानी रख दिया है। पानी बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें gatte डाल देंगे। आप इसे स्टीम भी कर सकते हैं। इसके ऊपर छन्नी रख लीजिए और इसको स्टीम कर लीजिए, लेकिन मैं इसे बॉईल करूँगी।
आप एक एक करके सभी डाल दीजिए इसमें। आप इसे 10 से 15 मिनट तक पका लीजिए जब तक कि ये gatte पक ना जाए, या फिर जब तक ये gatte पक ना जाए तब तक आप इसे पकाइए। देखिए gatte पक चुके हैं और मैं इसे निकाल लूँगी। देखिए अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। इसको बाहर निकाल कर ये ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसे कट करेंगे। आप इसे अपनी साइज़ में कट कर लीजिए जितना साइज़ आपको चाहिए। देखिए मैंने सारे gatte कट कर लिए हैं। चलिए अब हम इसे थोड़े से तेल में फ्राई कर लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें मैंने gatte डाल दिए हैं। आप इसका हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे फ्राई कर लीजिए, तीन से चार मिनट। Gatte को फ्राई करना ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे फ्राई कर लीजिए, नहीं तो इसे ऐसे ही बना लीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इसे। आप इसे चला दीजिए थोड़ा। देखिए gatte का कलर थोड़ा थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक एक करके सभी। अब हम इसके फाइनल प्रोसेस की साइड चलते हैं। मैंने गैस फ्लेम ऑन कर दिया है, कढ़ाई रख दी है गैस पर। आप इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डाल लीजिए। इसमें जीरा डाल दीजिए एक टेबल स्पून। अब ये मैंने दो प्याज ले ली है, इसको बारीक कट कर लिया, मैं वो भी डाल दूँगी इसमें। कलर चेंज होते ही आप इसमें ये टमाटर ग्रेट कर लिया है मैंने मैंने वो भी डाल दिया है इसमें। आप मिक्सर में ग्राइंड करके इसकी टमाटो प्यूरी भी बनाकर डाल सकते हैं। देखिए धीरे धीरे टमाटर भी पक रहे हैं और इसका कलर चेंज होता जा रहा है। अब मैंने इसमें दो टेबल स्पून दही ली है, मैं एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर डाल दिया है। एक टीस्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है। आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे इसमें। आप दही को अच्छे से फेंट लीजिए जिससे कि इसमें लम्स ना रहें। देखिए मैंने अच्छे से फेंट लिया है दही। देखिए मैंने इसमें एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसको ऑयल में हम साइड करके और इसको हम थोड़ा सा ऑयल में फ्राई कर लेंगे। बाद में हम इसे इसमें मिक्स कर देंगे।
अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब ये जो मैंने दही का पेस्ट बनाया था, इसको अब हम इसमें डाल देंगे। देखिए मैंने डाल दिया है ये इसमें। अब इसको आप चला दीजिए। अभी मैंने इसमें आधा कप पानी डाला है। देखिए, इसको बॉईल हो गया ये अब। अब हम इसे gravy का पानी डाल देंगे जिससे कि इसकी gravy बनेगी अब। इसके बॉईल आने दीजिए इसमें। बॉईल आते ही आप इसमें अपने gatte डाल दीजिएगा। ये देखिए मैंने इसमें डाल दिए हैं gatte. इसे चला दीजिए अच्छे से। देखिए अब इसमें बॉईल आ चुका है। इसमें हमने gatte पकाए थे, आप वो पानी भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, पर लेकिन मैंने नॉर्मल पानी यूज़ किया है इसमें। देखिए ये अब रेडी है। हम इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे। Gravy की थिकनेस आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। एक मिनट हम इसे और पका लेंगे जिसमें कि इसमें धनिए का और कसूरी मेथी का फ्लेवर आ जाए। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। मैंने अपने स्टाइल में बनाया। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी recipe पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आप इसे रोटी राइस पराठे के साथ सर्व कीजिए।